Hey, this is Gulfraz Ahmad and welcome back to my channel. So आज की वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। आज की वीडियो में जो है हम सीखेंगे glassmorphism इफेक्ट किस तरीके से जो है हम बनाते हैं Photoshop के अंदर, वो हम सीखेंगे आगे। सो tutorial में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, और बेल आइकन दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो नोटिफिकेशन आपको जो है टाइम पे मिल जाए। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। सो बिना टाइम को वेस्ट किए हुए जो है सीधा चलते अपने ट्यूटोरियल के ऊपर। सो चलिए आज की ट्यूटोरियल हम स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं कि किस तरीके से आप जो है glassmorphism इफेक्ट जो है बना सकते हो Photoshop के अंदर। सो, यहाँ पे सबसे पहले आपको चले जाना है फाइल पे एंड न्यू पे, ठीक है। सो, मैं जस्ट एक रैंडम जो है साइज़ ले रहा हूँ, आप अपने हिसाब से ले सकते हो। एंड रेजोल्यूशन जो है 300 पे होगा एंड विद एंड हाइट जो है 1080p मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, ठीक है। सो, इतना हो जाने के बाद यहाँ पे एक न्यू लेयर लेना है एंड हमें एक सबसे पहले बैकग्राउंड क्रिएट करना है। सो बैकग्राउंड का यहाँ पे कलर कोड मैंने ऑलरेडी रखा है। ये सारी चीज़ें जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको जो है आप बना सकते हो सेम टू सेम अगर चाहो तो। सो, यहाँ पे हम जो है वो कलर कोड जो है कॉपी करेंगे एंड एक ब्लू का जो है एक डार्कर वर्जन लेंगे। ये ब्लैक नहीं है, ब्लू है, ठीक है। एंड अगेन यहाँ पे क्या करना है, ये दूसरा एक जो है कलर कोड ये हमें लाइक कॉपी करना है। यहाँ से एक न्यू लेयर लेंगे यहाँ पे एंड जस्ट यहाँ पे जो है इस तरीके से कंट्रोल बी इस तरीके से ये कर देना है। एंड हमें ब्रश पे चले जाना है एंड इस तरीके से थोड़ा सा जो है एक इफेक्ट देना है हमें, यानी काइंड ऑफ जो है एक लाइक हाईलाइट्स आ रही है, यानी कि इस तरीके से, ठीक है। सो, इतना हो जाने के बाद हमारा बैकग्राउंड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, एक न्यू लेयर लेंगे अगेन एंड मार्क्यू टूल में हम जाएंगे, इस तरीके से एक जो है ड्रॉ करेंगे सर्कल एंड यहाँ पे जस्ट रैंडमली आप कोई भी कलर जो है दे सकते हो, ठीक है। सो मैं जस्ट एक रैंडमली अभी कलर दे रहा हूँ फिलहाल। इसको भी हमें जो है लाइक अलग तरीके से बनाना है, अब देखना बहुत अच्छा मज़ेदार होगा ये। सो, यहाँ पे अगेन इसको फोर टाइम्स हम कॉपी करेंगे, ठीक है। सो ऑल्ट दबा के आप कर सकते हो या फिर आप कंट्रोल प्लस जे भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जस्ट अभी ऑल्ट दबा कर कर रहा हूँ। सो या कुछ इस तरीके से आप जो है इसको कर सकते हो। सो, मैं प्रॉपर इसको अलाइन नहीं करूँगा, ठीक है। सो, हम कुछ इस तरीके से रखेंगे एंड यहाँ पे सही से इसको जो है बीच में कर देंगे। सो, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे डबल क्लिक करना है। हर एक को जो है एक बॉल इफेक्ट में मुझे लाइक बनाना है, ठीक है। सो यहाँ पे ग्रेडियंट ओवरले है, सो ग्रेडियंट ओवरले पे हम जाएंगे एंड यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे, ठीक है। एंड जस्ट यहाँ पे जो हमारा कलर कोड है वो हम कॉपी करेंगे। सो कंट्रोल सी एंड यहाँ पे डबल क्लिक करने के बाद अगेन यहाँ पे जो है इस तरीके से कर लेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे बीच में एक और जो है लाइक कलर हम डालेंगे एंड यहाँ से जो है ये कलर कॉपी करेंगे। सो सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे अलग अलग शेड्स के लिए एंड यहाँ पे जो है अगेन एक और करेंगे, ठीक है, control C and control V, ठीक है। सो इस तरीके का हमारा हो गया। अब हमें क्या करना है, इसमें स्टाइल में जो है लीनियर ना रख के हमें रेडियल करना है, ठीक है। सो रेडियल करने के बाद आप देखो कुछ इस तरीके का एक थ्री डी इफेक्ट हमारा जो है आ रहा है। सो आप इसको सेटअप कर सकते हो अलग अपने हिसाब से और थोड़ा एंगल वगैरह, बट मुझे परफेक्ट लग रहा है। सो मैं यहाँ पे ज़्यादा जो है इस पर छेड़छाड़ नहीं करने वाला हूँ एंड हिट ओके। अगर आप चाहो तो इसमें जो है आप वेबल इस तरीके से जो है मैं एक बार दिखा दूँ आपको। सो वेबल एंड इम्बोज भी आप जो है कर सकते हो, बट मेरे ख्याल से इतना कुछ खास नहीं होने वाला। चाहो तो कर सकते हो, बट अगर नहीं भी करते हैं तो भी ठीक है, या फिर हल्का रहने देते हैं, ठीक है, थोड़ा इफेक्ट दे रहा। सो या ऑफ कोर्स हो गया हमारा इतना काम। अब सेम प्रोसेस जो है बाकियों के साथ जो है करेंगे हम, ठीक है। सो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा जो है इफेक्ट दे रहा एंड इसको थोड़ा हम करीब करेंगे इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। सो ऑलमोस्ट हमारा काम हो गया है यहाँ पे, यानी कि ग्रेडियंट का काम। अब हमें क्या करना है, ये सभी का एक लाइक सेव कर लेना है, हमें सेव टू वेब कर कर देना है और जेपिक में जो है आपको एक फाइल सेव कर लेना है यहाँ पे। सो, मैं यहाँ पे जस्ट लाइक जहाँ पे मैंने जो है सेव किया है वहाँ पे। सो बी जी टू या कुछ भी आप इसको कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे एक नेम दे दे रहा, दे दिया मैंने, ठीक है। अब इतना हो जाने के बाद आपको उस वाले को जो है यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है। सो इस वाले सेम लाइक ये को जो है मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है। सो इसको कर देने के बाद आपको क्या करना है, सीधा फिल्टर पे जाना है, ब्लर पे जाना है, गॉसियन ब्लर, ठीक है। सो कुछ इस तरीके का आप अपने हिसाब से सेटअप इसको कर सकते हो, कितना आपको देना है। सो मैं लाइक इतना रखता हूँ, ठीक है, 11 के आसपास। एंड इतना हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, एक लाइक यहाँ पे जाना है शेप में, ठीक है। एक राउंडेड मैं यहाँ पे जस्ट ले रहा हूँ, इस तरीके से एक जो है हम शेप ड्रॉ करेंगे। सो यहाँ पे हो जाने के बाद मैं इसका, इसकी कलर को जो है वाइट रखूँगा। बहुत ही सिंपल तरीका है, लेकिन आप थोड़ा सा इस पे जो एक्सपेरिमेंट करो तो काफ़ी अच्छा है। सो इसके नीचे मैं रखूँगा, ठीक है। एंड नीचे रखने के बाद मैं यहाँ पे इस पे ऑल्ट दबाकर इस तरीके से कर देंगे हम, ठीक है। आप देखो एक इफेक्ट जो है बन के आ गया है। सो अब इतना हो जाने के बाद आप देखो कि यहाँ पे जो इफेक्ट बना है, अब इस पे हमें जो है काम करना है। सो क्या करना है, सो इस वाले यानी कि राउंडेड को जो रेक्टेंगुलर हमने लिया है इस पे आपको डबल क्लिक करना है, ठीक है। एंड डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें जो है स्ट्रोक पे चले जाना है। एंड यहाँ पे कलर हमें जो है लाइक वाइट रखना है। एंड ये हमारा जो है पोजीशन आउटसाइड ही होगा, ठीक है। एंड सॉरी यहाँ पे आपको जो है लाइक साइज इसका जो है मैं टू रख रहा हूँ, टू पिक्सल। एंड यहाँ पे आप चाहो तो ब्लेंडिंग मोड के साथ भी लाइक ये कर सकते हो एक्सपेरिमेंट, बट मैं यहाँ पे नॉर्मल रख रहा हूँ, ठीक है। एंड ओपेसिटी अगर आप चाहो तो मैं यहाँ पे लेट्स से एटी रख रहा हूँ, ठीक है। सो थोड़ी जो है सही इफेक्ट आ जाए। सो इतना हो जाने के बाद यहाँ पे हम जो है ड्रॉप शेडो पे जाएंगे और थोड़ा जो है शेडो इफेक्ट जो है यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है। सो कुछ इस तरीके से इसके डिस्टेंस को सब चीज़ जो है आप बढ़िया से इसको जो है आप देखना। सो इतना हो जाने के बाद आप वेबल एंड इम्बोस भी थोड़ा सा जो है इस पर लाइक एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, ठीक है। सो इतना हो जाने के बाद डेप्थ इसका जो है लाइक कम कर दो आप इस तरीके से। सो आप देख रहे हो काफ़ी अच्छा जो है एक हमारा जो है इफेक्ट दे रहा है। अब इसको आप चाहो तो जहाँ पे भी मूव करो, ठीक है। सो सॉरी, यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। इसको सेलेक्ट करके आप जिस तरीके से आप मूव करना चाहो आप मूव कर सकते हो। एंड आपके सामने काफ़ी अच्छा जो है बैकग्राउंड में एक blurry effect and glass type का इफेक्ट जो है आ गया है, ठीक है। सो इतना हो जाने के बाद अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसमें लाइक इफेक्ट देने के लिए जस्ट मैं क्या करूँगा, लाइक कुछ थोड़ा सा जो है डालेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। सो यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। सो मैं इसका कलर जो है वाइट रख रहा हूँ, यानी कि एक काइंड ऑफ जो ना मैं कार्ड का इफेक्ट देना चाह रहा हूँ, ठीक है। सो इस तरीके से आप दोनों को सेलेक्ट कर लो, इसके ब्लेंडिंग मोड को जो है आप ओवरले पे कर दो, या फिर अगर ओवरले पे नहीं करना है तो आप इसके जो है ओपेसिटी को जो है 50% मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, ठीक है। एंड दोनों को यहाँ पे जो है कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट। सो हमारा ये प्रॉपर हो गया एंड यहाँ पे हम इसको जो है सेटअप कर देंगे। यहाँ पे कुछ लाइक रैंडम जस्ट एक टेक्स्ट जो है मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। सो सॉरी चार लाइक फोर या, ठीक है, इस तरीके से। सो ये इतना हो जाने के बाद इसका भी कलर जो है हम वाइट पे सेट करेंगे एंड चाहो तो आप इसकी जो है लाइक साइजेस को थोड़ी सी जो है आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। एंड हम कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो है इसको सेट कर देंगे। यहाँ पे इसको जो है इस तरीके से जो है इस तरीके से, एंड इसकी भी जो है ओपेसिटी हम जो है 50% पे लाएंगे, ठीक है। आप देख रहे हो काफ़ी अच्छा जो है फील देने लग रहा है। सो अगेन इसको क्या करेंगे, कॉपी करेंगे यहाँ पे ऑल्ट दबाकर, एंड जो हमारे कार्ड पे एक्सपायरी डेट वगैरह इस तरीके की रहती है ना, सो हम कुछ उस तरीके की जो है लाइक यूज़ करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे इस तरीके से इस तरीके से अलाइनमेंट कर देंगे। एंड अगर आप चाहो तो, या मैं दूसरा जो है फॉन्ट यूज़ करूँगा, मास्टर कार्ड यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ क्योंकि ये लोगो जो है उसी लाइक कंपनी की है, ठीक है। सो यहाँ पे मॉन्सेरेट, सॉरी, ठीक है। एंड यहाँ पे जो है मैं इसकी बोल्ड कर दूंगा एंड हिट ओके। अगेन इसकी ओपेसिटी जो है 50% एंड बूम, ये हमारा काम जो है ऑलमोस्ट हो गया। सो इस तरीके से हम कर देंगे। सो आप देख रहे हो काफ़ी अच्छा जो है इफेक्ट दे रहा है और ये हमारा जो है एक glassmorphism का इफेक्ट जो है बन के रेडी हो चुका है। सो इस तरीके की जो है आपके पास अगर रिक्वायरमेंट आती है तो आप ये डिज़ाइन जो है इस तरीके से बना सकते हो। सो इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करता हूँ। सो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर करें ताकि उनको भी जो है हेल्प मिल सके। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो नोटिफिकेशन आपको जो है टाइम पे मिल जाए। सो इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करते हैं, फिर मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो के साथ। सो तब तक के लिए अलविदा।